Hello guys and welcome back to our YouTube channel. मैंने आप लोगों के लिए बहुत सारी स्ट्रैटेजीज भी बना दी, Psychology वीडियोस भी बना दी, मैंने आपको प्रॉपरली ट्रैप ट्रेडिंग भी समझा दिया है। बहुत कुछ मैं कर रहा हूँ कि चार्ट्स को कैसे रीड करना है, प्राइस एक्शन वगैरह सब कुछ, ठीक है। अब हम लोग ऐसा अज्यूम करते हैं कि आपके पास एक बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी भी है, लेकिन एक अच्छी स्ट्रैटेजी होने का मतलब ये नहीं है कि आप प्रॉफिटेबल हो जाओगे, ठीक है, ये बिल्कुल भी गारंटी नहीं है। लेकिन अगर आप एक सिंपल सी प्रोसेस फॉलो करोगे, क्या प्रोसेस? आपने अक्सर लोगों को बोलता सुना होगा कि प्रोसेस को फॉलो करो, प्रोसेस पे ध्यान दो। प्रोसेस क्या है वो आज हम लोग इस डिस्कस इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और आज मैं आपको एक गोल्डन रूल बताने वाला हूँ, एक गोल्डन प्रोसेस है। आपको क्या करना है, बस ब्लाइंडली, मैं क्या क्या वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, ब्लाइंडली आंख बंद करके इस प्रोसेस को फॉलो करना है सिंपली, ठीक है। इस प्रोसेस को अगर आप फॉलो करते हो तो आपको क्राइटेरिया क्या चाहिए। जैसे सबसे पहले अगर आपने ये वाली वीडियो मेरी नहीं देखी है, do this exercise to become a profitable trader, इसमें मैंने आपको क्या बताया था, कोई भी सिस्टम उठा के यूज़ कर लीजिए, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ, कोई भी सिस्टम लीजिए, चाहे आप इंडिकेटर बेस्ड स्ट्रैटेजी ले लीजिए, कोई सिंपल पैटर्न ले लीजिए, कोई ट्रैप ट्रेडिंग ले लीजिए, ब्रेकआउट ले लीजिए, ब्रेकआउट फेलियर ले लीजिए, कोई स्पेसिफिक कैंडल दिखती है तब ट्रेड करोगे, यानी कि कोई भी सिस्टम ले लीजिए। अब इस सिस्टम में आपको क्या ऐड करना है, सिंपली आपको मैं वो रूल बोलता हूँ, set a stop loss, set a target and let market to decide what it wants to hit. ये रूल को लिख लीजिए आप हमेशा, कहीं पे भी कभी भी ट्रेड लेते हो तो प्रोसेस क्या है, अभी आपको इसको मैं थोड़ा सा ऑटोमेशन करने की एक आइडिया दे रहा हूँ, ठीक है। इमोशंस को बाजू में कर देगा अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करोगे तो। आपको क्या करना है, कोई भी सिस्टम लीजिए जिसका अगर फोर्टी परसेंट भी विन रेट है ना, चलेगा, कोई बात नहीं, फोर्टी परसेंट भी कोई बात नहीं है, मैं सिंपली बोल रहा हूँ आपको। आपको क्या करना है, सिंपली जहाँ भी आपका सिस्टम आपको एंट्री करने को जगह देता है, आपको क्या करना है, एंट्री कर ली, okay, set a stop loss, set a target. System में ये वाला ऑर्डर लगा दो, सिस्टम में ये वाला ऑर्डर भी लगा दो, शांत बैठ जाओ, बंद कर दो, थोड़ी थोड़ी देर में बस चेक करो किसको मार्केट ने हिट किया है। मार्केट को हम कंट्रोल कर सकते हैं क्या? एक बार आपने ट्रेड ले लिया उसके बाद क्या आप मार्केट को कंट्रोल कर सकते हो, क्या आप मार्केट को मूव कर सकते हो, क्या आप ऑपरेटर हो क्या? नहीं हो। यहाँ पे कोई भी जो मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, मुझे तो नहीं लगता कोई ऑपरेटर होगा। तो अब अगर आप मार्केट को मूव ही नहीं कर सकते तो आपका क्या काम है, आप मार्केट जहाँ पे जाएगा उसका एनालिसिस कर रहे हो और ट्रेड ले रहे हो, राइट। अब ट्रेड लेने के बाद थोड़े से प्रॉफिट में निकल जाना, या फिर एस एल हिट हो जाएगा तो जल्दी निकल जाना, या फिर एस एल को ट्रेल कर देना, या फिर टारगेट को ट्रेल कर देना। इस तरह की चीज़ें अगर आप कर रहे हो, इमोशनल आपके पास बैलेंस नहीं है, इमोशन कंट्रोल नहीं है, तो सिंपली इस प्रोसेस को फॉलो करो। तो प्रोसेस को फॉलो करो, फॉलो द प्रोसेस, इसका मतलब ये है एक सिंपल गोल्डन प्रोसेस है, बहुत अच्छा चेंज, पॉजिटिव चेंज आपकी ट्रेडिंग में आएगा ही, ठीक है। टारगेट से पहले निकलना ही नहीं। अब चाहे आप छोटा सा टारगेट क्यों ना हो, छोटा सा का मतलब क्या है, minimum one is to two को मैं छोटा टारगेट बोल रहा हूँ, ठीक है। One is to two strictly आपका होना चाहिए। जैसे कि आपने एंट्री किया यहाँ पे, पाँच रुपये का आपका एस एल है, दस रुपये का आपका टारगेट है, दैट्स इट. यहाँ पे जैसे ही लगा दोगे आप, इतना आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब ये प्रोसेस को अपने ट्रेडिंग सिस्टम में ला लो। बहुत लोग गलती क्या करते हैं, सिस्टम के पीछे भागेंगे, स्ट्रैटेजी के पीछे भागेंगे, इंडिकेटर के पीछे भागेंगे, कोई अच्छा कोर्स के पीछे भागेंगे, कोई अच्छे मेंटर के पीछे भागेंगे, ठीक है, सब कुछ सही है। अगर आपको कोर्स मिल जाता है, स्ट्रैटेजी मिल जाती है, मेंटर मिल जाता है, तो भी अगर आपने आपके इमोशन कंट्रोल पे, इमोशंस पे कंट्रोल नहीं किया तो कुछ भी काम नहीं आएगा, ठीक है। तो फॉलो द प्रोसेस, पहले खुद पे वर्क करो, इमोशन कंट्रोल करो, प्रोसेस को फॉलो करो। क्या प्रोसेस चाहिए, सबको कन्फ्यूजन होता होगा, आपको एक आज प्रोसेस दे दिया, set a stop loss, set a target and let market to decide what it wants to hit. अगर आपको ये वीडियो समझ में आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, ठीक है। सिंपल रखूँगा आज की वीडियो, छोटी रखूँगा। अगर आपको और भी नॉलेज चाहिए मेरे चैनल पे जाइए, बहुत अच्छा रिस्पांस आप लोग दे रहे हो मेरी वीडियोस पे, मुझे सब, मतलब व्यूज़ वगैरह लाइक्स देख के पता चल रहा है कि हाँ आपको जो कंटेंट है मेरा ट्रैप ट्रेडिंग प्रैक्टिकल नॉलेज में हमेशा सिखाता हूँ। पैटर्न्स वगैरह काम नहीं करते, ब्रेकआउट वगैरह काम नहीं करते, ये सबको पता है, क्योंकि बच्चा बच्चा मार्केट में आके क्या सीखता है, ब्रेकआउट पे ट्रेड ले लो, है ना, इसके नीचे सेल कर दो, इसके ऊपर बाय कर दो, आप सभी को पता है कितना काम करता है क्या चीज़। तो अगर आपको एक्सपीरियंस हो चुका है तो मेरी वीडियो देखना स्टार्ट कीजिए। आपके इस, आपके ट्रेडिंग में अगर चेंज नहीं आया आप उसी दिन अनसब्सक्राइब करके डिसलाइक कर सकते हो, ठीक है। तो that's it for today's video guys. इस प्रोसेस को फॉलो करो, set a stop loss, set a target and let market to decide. Emotion control भी हो जाएगा ऑटोमेटिक। ट्रेडिंग में अच्छा आप टारगेट रिस्क रिवॉर्ड अगर मेंटेन करोगे तो एंड में प्रॉफिटेबल भी रहोगे। फिफ्टी परसेंट भी अगर आपका काम करता है सेटअप तो भी आप एंड में प्रॉफिटेबल रहोगे। Thank you.